नमस्कार दोस्तों, ERUDENCE में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं इस वीडियो में बाई सिटी की बुक से जो कि अध्याय और सॉल्व पेपर हैं, मैं उसको डिस्कस करने जा रहा हूँ। उसमें भाग चार जो भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था है, मैं अब उसको डिस्कस करने जा रहा हूँ। भाग फर्स्ट, भारत का संवैधानिक विकास एवं संविधान। 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के दो सौ चौरासी सदस्यों ने हस्तलिखित संविधान पर हस्ताक्षर किए, जिसमें डैश डैश महिलाएँ शामिल थीं। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, पंद्रह महिलाएँ शामिल थीं। यूपीपी कांस्टेबल 2019 का क्वेश्चन। 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई, जिसमें संविधान सभा द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्वतंत्र भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया और संविधान सभा की इस बैठक में दो सौ चौरासी सदस्यों ने भाग लिया, जिसमें 15 महिलाएँ सदस्य भी थीं। सबने मिलकर हस्तलिखित संविधान पर अपने अपने हस्ताक्षर किए। भारत का मूल रूप संविधान डैश डैश द्वारा हाथ से लिखा गया था। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, Prem Bihari Narayan Raizada. UPP constable 2019 shift first का क्वेश्चन है। 26 जनवरी 1950 को अपना अपनाया गया मूल संविधान मूल भारतीय संविधान एक मुद्रित दस्तावेज नहीं था। इसकी मूल प्रति हिंदी और अंग्रेजी दोनों में ही हस्तलिखित थी। प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने इसकी हस्तलिपि तैयार की थी तथा आचार्य नंदलाल बोस के मार्गदर्शन में शांति निकेतन के कलाकारों ने इसे अलंकृत किया। यह दस्तावेज अब भारत की संसद की पुस्तकालय में संरक्षित है। संविधान सभा से जुड़ी निम्नलिखित घटनाओं को उनके कालक्रम के अनुसार लिखे। सबसे पहले घटी घटना से शुरू करके सबसे अंत में घटी घटना तक। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। ये चारों घटनाएँ क्रम से हैं, चारों घटनाएँ ये क्रम से हैं। सबसे पहले क्या, उद्देश्य संकल्प सर्वसम्मति से अंगीकृत हुआ, फिर राष्ट्रीय ध्वज अंगीकृत हुआ, फिर संविधान सभा द्वारा पारित एवं स्वीकारित स्वीकृत हुआ, जनगणमन राष्ट्रगान के रूप में अंगीकृत हुआ। संविधान सभा से जुड़ी घटनाओं का कालक्रम। उद्देश्य संकल्प सर्वसम्मति से अंगीकृत हुआ 22 जनवरी 1947, राष्ट्रीय ध्वज अंगीकृत हुआ 22 जुलाई 1947, संविधान सभा द्वारा पारित और स्वीकृत हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जनगण जनगण मन राष्ट्रगान के रूप में अंगीकृत हुआ 24 जनवरी 1950 को। ये डेट भी याद रखेंगे ये क्वेश्चन। भारत के संविधान को उन्नीस सौ छियालीस के कैबिनेट मिशन योजना के तहत गठित की एक संविधान सभा द्वारा तैयार किया गया था। इस संविधान सभा में संविधान तैयार करने के लिए डैश डैश समितियां थीं। राइट ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, भारत के संविधान को उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन के तहत गठित एक संविधान सभा द्वारा तैयार किया गया था। इस संविधान सभा में संविधान तैयार करने के लिए इक्कीस समितियां थीं। कितनी थी? इक्कीस समितियां थीं, जिसमें तेरह छोटी समितियां एवं आठ बड़ी समितियां समितियां थीं समितियां थीं, लेकिन इसमें कोई ऑप्शन नहीं है।
9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को नई दिल्ली में संविधान सभा की पहली बैठक संविधान सभागृह में हुई, जिसे अब डैश डैश कहा जाता है। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, संसद भवन का केंद्रीय कक्ष कहा जाता है। 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा की पहली बैठक सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता स्थायी में नई दिल्ली के संविधान सभागृह में हुई थी, जिसे अब संसद भवन के केंद्रीय कक्ष के रूप में जाना जाता है। इस बैठक में मुस्लिम लीग ने भाग नहीं लिया। 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस संविधान सभा की पहली बैठक पहली बैठक कब हुई? 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुई और 11 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष बनाए गए। जब पहली बैठक हुई थी उस समय अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा जी थे। और कहाँ हुई? संसद भवन के केंद्रीय कक्ष के रूप में जाना जाता है। संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में संविधान गृह में हुई थी। यह नई दिल्ली के संविधान संविधान सभागृह में हुई थी, जिसे अब संसद भवन के केंद्रीय कक्ष के रूप में जाना जाता है। और इसमें मुस्लिम लीग ने भाग नहीं लिया था। ये चारों पांचों क्वेश्चन दिमाग में फिट करके चलेंगे। किसने गवर्नर जनरल और प्रदेशों के गवर्नरों को संवैधानिक प्रमुख का दर्जा दिया? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 4 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में प्रस्तुत किया गया, जो 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को स्वीकृत किया गया। इसके प्रमुख प्रावधानों के तहत भारत और पाकिस्तान दो डोमिनियन स्टेट्स की स्थापना, दोनों देशों के लिए अलग-अलग संविधान सभा का गठन, गवर्नर जनरल तथा प्रदेशों के गवर्नरों को संवैधानिक संविधान सभा का अंतिम सत्र कब आयोजित किया गया था? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा 24 जनवरी 1950 को अंतिम सत्र आयोजित किया गया था। चौदह नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर द्वारा the constitution as settled by the assembly be passed प्रस्ताव पेश किया गया। संविधान के प्रारूप पर पेश इस प्रस्ताव को 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पारित कर दिया गया और 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई। इसके बाद संविधान सभा ने 26 जनवरी 1950 से उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुए आम चुनावों के बाद बनने वाली नई संसद के निर्माण तक भारत की अंतरिम संसद के रूप में काम किया। निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के बारे में सही है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा सही है। तो यह दुनिया में किसी भी संप्रभु देश का सबसे लंबा लिखित संविधान है। भारत का संविधान दुनिया में किसी भी संप्रभु देश का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। संसद संविधान को निरस्त नहीं कर सकती बल्कि उसमें संशोधन कर सकती है। भारतीय संविधान संवैधानिक सर्वोच्चता प्रदान करती है, न कि संसदीय सर्वोच्चता। डैश डैश ने पहली बार देश में प्रत्यक्ष चुनाव की शुरुआत की। इसके द्वारा कुछ सीमित लोगों को उनकी संपत्ति कर तथा शिक्षा के आधार पर मताधिकार दिया गया।
राइट ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सर, भारत सरकार अधिनियम 1919। भारत सरकार अधिनियम 1919 को मॉन्टेग चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है। इस अधिनियम के द्वारा देश में पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव की शुरुआत हुई। इस अधिनियम के द्वारा कुछ सीमित लोगों को उनकी संपत्ति, कर या शिक्षा के आधार पर मताधिकार दिया गया। कुछ विशेषताएं हैं इस अधिनियम की। कुछ विशेषताएं, पहली है केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका का गठन, दूसरा है प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली की शुरुआत, तीसरा है लोक सेवा आयोग का गठन, तीसरा है संप्रदाय के आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों पर यूरोपियों के लिए भी पृथक निर्वाचन, पांचवा है वैधानिक आयोग का गठन, छठवां है केंद्रीय विधानसभा में वायसराय के अध्यादेश जारी करने की शक्ति, अध्यादेश जारी करने की शक्ति। में से कौन सा संविधान सभा के बारे में सही है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा, एक बार जब संविधान अस्तित्व में आता है संविधान सभा भंग कर दी जाती है। कैबिनेट मिशन के तहत 9 दिसंबर 1946 को एक संविधान सभा का गठन किया गया। इसका मुख्य कार्य संविधान का मसौदा तैयार करना था, किंतु इसके अतिरिक्त इसने कुछ अन्य कार्य भी किए, जैसे अधिनियमित कानूनों को निर्णय लेने की प्रक्रिया में शामिल किया गया। इसने मई उन्नीस सौ उनचास में ब्रिटिश राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता को स्वीकार कर मंजूरी दे दी थी। इसके द्वारा राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत एवं राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया। ध्यातव्य है कि 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक हुई एवं संविधान सभा भंग कर दी गई। अतः कथन भी सही है। भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा प्रारूपित किया गया था और 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत इसे कार्यान्वित किया गया। संविधान सभा के सदस्यों का चयन प्रादेशिक असेंबलियों द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल हस्तांतरणीय मत द्वारा किया गया था। उस समय संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या थी। उस समय संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या थी, राइट ऑप्शन बी हो जाएगा तीन सौ नवासी। इतना क्वेश्चन इतना पढ़ के संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी, तब भी हम आंसर बी टिक कर सकते थे, पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं थी। भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा प्रारूपित किया गया था। 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन के अंतर्गत इसे कार्यान्वित किया गया। संविधान सभा के सदस्यों का चयन प्रादेशिक असेंबलियों के द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल हस्तांतरणीय मत द्वारा किया गया था। उस समय संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या तीन सौ नवासी थी। उस समय संविधान संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कुल तीन सौ नवासी थी। वह कौन से नेता थे जो केंद्रीय विधानसभा के अध्यक्ष थे 1946 से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक? फिर वे संविधान सभा के अध्यक्ष बने और तत्पश्चात वे लोकसभा के अध्यक्ष भी बने। राइट ऑप्शन बी हो जाएगा गणेश वासुदेव मावलंकर। गणेश वासुदेव मावलंकर वह नेता थे जो केंद्रीय विधानसभा के अध्यक्ष थे उन्नीस सौ छियालीस से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक। फिर भी वे संविधान सभा के अध्यक्ष बने और तत्पश्चात वे लोकसभा के अध्यक्ष भी बने।
भारतीय संविधान लागू होने से पहले भारत का प्रशासन मूल रूप से किस दस्तावेज के अनुसार होता था? भारत सरकार 1935 अधिनियम के तहत होता था। भारतीय संविधान लागू होने से पहले भारत का प्रशासन मूल रूप से भारत सरकार अधिनियम 1935 दस्तावेज के अनुसार होता था। इस अधिनियम में 321 धाराएँ और 10 अनुसूचियाँ थीं। इसकी विशेषता थी कि अखिल भारतीय संघ एवं प्रांतीय स्वायत्तता, केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना तथा संघीय न्यायालय की व्यवस्था। इस अधिनियम का प्रमुख उद्देश्य भारत सरकार को ब्रिटिश सरकार के अधीन लाना था तथा भारत सरकार के अधिकारों का स्रोत ब्रिटिश सम्राट था। हालाँकि 1935 के अधिनियम में प्रांतीय स्वतंत्रता जैसे कुछ उपयोगी और महत्वपूर्ण सुधार शामिल थे। फिर भी भारत सरकार अधिनियम 1935 भारत के संवैधानिक विकास का वह बिंदु था जहाँ से पीछे की ओर नहीं लौटा जा सकता था। भारत के संविधान के कौन से भाग रूस से लिए गए हैं? राइट ऑप्शन पी हो जाएगा पंचवर्षीय योजना और मौलिक कर्तव्य या मौलिक दायित्व हमने कहाँ से लिए? भारत के संविधान में पंचवर्षीय योजना, मौलिक दायित्व, मूल कर्तव्य रूस के संविधान से लिया गया है, जबकि मौलिक अधिकार संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। उल्लेखनीय है कि मूल संविधान भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक वर्णित है। ये वे अधिकार हैं जो व्यक्ति के भौतिक व नैतिक विकास के लिए अनिवार्य माने जाते हैं वह जिन्हें संविधान का विशेष संरक्षण प्राप्त है। वहीं संविधान में बयालीसवें संविधान अधिनियम संशोधन द्वारा एक नया भाग का अनुच्छेद इक्यावन का जोड़कर नागरिकों के लिए कुल दस मौलिक कर्तव्यों का समावेश किया गया है। बाद में छियासवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवां मूल कर्तव्य। मूल हस्तलिखित भारतीय संविधान के प्रत्येक पृष्ठ को डैश डैश की कला द्वारा द्वारा निखारा और सजाया गया। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा शांति निकेतन के कला कलाकारों द्वारा निखारा और सजाया गया है, निखारा और सजाया गया। मूल हस्तलिखित भारतीय संविधान के प्रत्येक पृष्ठ को शांति निकेतन के कलाकारों द्वारा निखारा और सजाया गया था। विख्यात चित्रकार नंदलाल बोस ने भारतीय संविधान की मूल प्रति को अपने चित्रों सजाया था। 221 पेज के इस दस्तावेज के हर पन्ने पर तो चित्र बनाना संभव नहीं था, इसलिए नंदलाल जी ने संविधान के हर भाग की शुरुआत में आठ से बारह इंच के चित्र बनाए। निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा संविधान सभा द्वारा नहीं किया गया था? नहीं किया। सी, इसने देश के प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में जवाहरलाल नेहरू को चुना। संविधान सभा ने यह कार्य नहीं किया था। ओके। संविधान सभा द्वारा संविधान निर्माण के अतिरिक्त निम्न कार्य किए गए थे। मई उन्नीस सौ उनचास राष्ट्रमंडल में भारत की सदस्यता का सत्यापन किया था। बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज अपनाया। चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राष्ट्रगान को अपनाया गया और चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को राज, राज, राजेंद्र प्रसाद को राष्ट्रपति चुना गया। जवाहरलाल नेहरू को भारतीय जनता द्वारा प्रधानमंत्री चुना गया था।
भारत और बांग्लादेश के बीच भूमि सीमा समझौते एलबीए पर हस्ताक्षर होने के बाद बांग्लादेश के साथ कुछ विशेष अंतः क्षेत्रों की अदला बदली करने तथा अंतः क्षेत्रों के निवासियों को नागरिकता देने के लिए संविधान की किस अनुसूची में संशोधन की आवश्यकता है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा पहली। भारतीय संविधान की प्रथम अनुसूची में भारतीय संघ के घटक राज्यों एवं संघ शासित क्षेत्रों का उल्लेख है। अतः यदि भारत एवं बांग्लादेश के मध्य अंतः क्षेत्रों की अदला बदली हेतु समझौता को लागू किया जाता है तो प्रथम अनुसूची में संशोधन की आवश्यकता होगी। वर्तमान में भारतीय संविधान का सौवां संविधान संशोधन अधिनियम इसी विषय से संबंधित है, जो वर्ष 2015 में पारित किया जा चुका है। डैश डैश भारत के संविधान का संप्रदाय संसद नए राज्यों को बनाने और बदलते कानून सीमाओं या मौजूदा कानूनों के नाम से उपयुक्त कानून बना। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा अनुच्छेद थ्री। भाग एक अनुच्छेद थ्री नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्रों या नामों में परिवर्तन के लिए संसद को शक्ति प्रदान करता है। अनुच्छेद फर्स्ट के तहत भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। अनुच्छेद दो में नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना, अनुच्छेद सात में पाकिस्तान को प्रवचन करने वाले कुछ व्यक्तियों के नागरिकता के अधिकार तथा अनुच्छेद पाँच संविधान के प्रारंभ में नागरिकता से संबंधित है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नए राज्यों के गठन के विषय में? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा अनुच्छेद थर्ड। भारतीय संविधान का अनुच्छेद थ्री के अनुसार संसद को नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के राज्यों के क्षेत्रों, सीमाओं या नामों में परिवर्तन करने का अधिकार है। अनुच्छेद बारह में राज्य की परिभाषा, अनुच्छेद बाईस के तहत कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण तथा अनुच्छेद नौ के तहत विदेशी राज्य की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने वाले व्यक्तियों का नागरिक न होना या भारतीय नागरिकता समाप्त हो जाना जाना जाता है। निम्न में से किस संघ राज्य क्षेत्र विधानसभा है? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा पुडुचेरी में। भारत देश में कुल सात संघ से सात संघ राज्य क्षेत्र हैं, जो क्रमशः अंडमान निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़, दादर और नगर हवेली, दादर और नगर हवेली और दमन दीव मिलाकर क्या कर दिया गया है? एक कर दिया गया है। ठीक है, ये खत्म हो गया। तो कितने बचे? छः बचे। ठीक है, छः बचे थे, लेकिन मैंने एक और दो और केंद्र शासित बना दिए हैं, दो और केंद्र शासित बना दिए हैं, जे एंड के और दूसरा है लद्दाख। लद्दाख को बना दिया छः और तीन कितने? नौ। कितने? नौ। तो भारत देश में कुल कितने संघ क्षेत्र हैं? नौ हैं। ठीक है, नौ याद रखेंगे। ठीक है, चंडीगढ़ है, दादर नगर हवेली तो मिला के दिल्ली, लक्षद्वीप, पुडुचेरी है। और, और इसमें हम ऐड कर लेंगे किसको, किसको ऐड कर लेंगे अभी हम? जम्मू कश्मीर को, जे एंड के और लद्दाख को, दो को ऐड कर लेंगे। ठीक है, नौ हैं संघ राज्य क्षेत्र हैं। ठीक है, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं।
इन नौ राज्य क्षेत्रों में से दिल्ली एवं पुडुचेरी राज्यों में एक विधानसभा और मंत्रियों की मंत्रिपरिषद है। ये तो पहले से थी, ठीक है, लेकिन अब जे एंड के में भी यही दिल्ली वाला मॉडल, दिल्ली और पुडुचेरी वाला मॉडल लागू होगा, ठीक है। तो हमारे तीन हो गए। पाँच अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर पुनर्गठन बिल पास होने व 9 अगस्त को राष्ट्रपति द्वारा अनुसूचित होने के बाद दो नए संघ शासित क्षेत्र जम्मू कश्मीर और लद्दाख बन गया था। अब कुल नौ संघ क्षेत्र को तो कितने हो गए? नौ हो गए, देखिए नौ हो गए, ठीक है, जिसमें से जम्मू कश्मीर में विधानसभा होगी। ये अधिनियम जम्मू कश्मीर में विधानसभा होगी, ये अधिनियम इकतीस अक्टूबर 2019 से लागू है। भारतीय संविधान में इस समय कितनी अनुसूचियां हैं? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, बारह अनुसूचियां हैं। भारतीय छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान को भारतीयों पर लागू किया। इसमें तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां तथा बाईस भाग थे। कितने? तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे, आठ, आठ अनुसूची थे, बाईस भाग थे। बाद में संविधान में चार अनुसूचियों को बढ़ाया गया। वर्तमान में संविधान में बारह अनुसूचियां हैं। कितनी अनुसूचियां? बारह हैं। कौन सा राज्य भारतीय संविधान की छठी अनुसूची में उल्लिखित नहीं है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा नागालैंड। भारतीय संविधान में बाईस भाग तीन सौ पचानवे अनुच्छेद तथा बारह अनुसूची वर्तमान में है। संविधान के अनुसूची छः में पूर्वोत्तर के चार जनजातीय क्षेत्रों असम, मेघालय, त्रिपुरा तथा मिजोरम के प्रशासन के संबंध में उपबंध हैं। नागालैंड का एक अनुसूची में उल्लेख नहीं है। संविधान की निम्नलिखित अनुसूचियों में से किसका सही मेल नहीं है? किसका सही मेल नहीं है? नहीं है। आठवीं अनुसूची में मान्यता प्राप्त भाषाओं की सूची निहित है, ये सही है। नौवीं अनुसूची में कुछ अधिनियमों और विनियमों के सत्यापन के प्रावधान निहित है, ये भी सही है। बारहवीं सूची में नगर पालिकाओं की शक्तियां, अधिकार और जिम्मेदारियां निहित हैं, ये भी सही है। इसमें तो ये सही नहीं है। ग्यारहवीं अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन और नियंत्रण के प्रावधान निहित हैं, ये गलत है, ये ये गलत है। ओके, तो राइट ऑप्शन मेरा ये हो जाएगा। यह अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के प्रावधान पांचवीं अनुसूची में निहित है, जबकि ग्यारहवीं अनुसूची में तिहत्तर तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा पंचायती राज संस्थानों के कार्य करने के लिए उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं। अन्य सभी कथन सही। राज्यसभा में भारत के प्रत्येक राज्य के लिए सीटों के आवंटन का भारत के संविधान की डैश डैश अनुसूची में उल्लेख किया गया है। राइट ऑप्शन इसका डी हो जाएगा, चौथी चौबीस चौबीस चारवीं अनुसूची में शामिल किया गया है। राज्यसभा में भारत के प्रत्येक राज्य के लिए सीटों के आवंटन का उल्लेख भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची में है। छठवीं अनुसूची इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में है। पांचवीं अनुसूची इसमें विभिन्न अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में है। आठवीं अनुसूची इसमें भारत के बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है।
निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की रचना के समय आठवीं अनुसूची में उल्लिखित थी? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा कश्मीरी। भारतीय संविधान की रचना के समय आठवीं अनुसूची में कश्मीरी भाषा का उल्लेख किया गया था। इक्कीसवीं संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी तथा बानवा संविधान बानवा बानवा संशोधन अधिनियम 2003 में मैथिली, संथाली, डोगरी, बोडो को शामिल किया गया है तथा अतः कश्मीरी भाषा संविधान की रचना के समय आठवीं अनुसूची में उल्लेखित थी। राज्य और केंद्र शासित प्रदेश की सूची भारत के संविधान की डैश डैश अनुसूची में उल्लिखित है। राइट ऑप्शन डी हो जाएगी पहली अनुसूची में उल्लिखित है। राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची भारत के संविधान की पहली अनुसूची में उल्लिखित है। शपथ और अभिपुष्टि के रूपों का भारत के संविधान की डैश डैश अनुसूची में उल्लिखित किया गया है। तीसरी अनुसूची में उल्लिखित किया गया है। शपथ एवं अभिपुष्टि का वर्णन भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची में किया गया। इसमें संघ राज्यों के मंत्रियों, उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, भारत के नियंत्रक, महालेखा परीक्षक, संसद के सदस्यों द्वारा लिए जाने वाले शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप है। राष्ट्रपति अनुच्छेद साठ, उपराष्ट्रपति अनुच्छेद उनहत्तर तथा राज्यपाल अनुच्छेद एक सौ उनसठ के अनुरूप शपथ लेता है। जब संविधान को पहली बार अपनाया गया था तब इसमें कितने अनुच्छेद थे? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा तीन सौ पचानवे। जब संविधान पहली बार अपनाया गया तो उसमें तीन सौ पचानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां थीं। वर्तमान अनुच्छेदों की संख्या तीन सौ पचानवे ही है, जबकि अनुसूचियां बारह हो गई हैं। किसके मार्गदर्शन में भारत के संविधान के मूल दस्तावेज में हस्तनिर्मित संविधान की गई थी? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा नंदलाल बोस। नंदलाल बोस का जन्म दिसंबर अठारह सौ बयासी में बिहार के मुंगेर नगर में हुआ। इन्होंने जवाहरलाल नेहरू के आग्रह पर भारतीय संविधान के मूल प्रति को अपने चित्रों से सजाया। इस संविधान के बाईस भाग के चित्रों को बनाने के बनाने में कुल चार वर्ष लगे। संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? दोनों सही हैं। उनके पास केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई को तलाशी तथा जब्ती करने के लिए प्राकृत का अधिकार है। लोकपाल को भ्रष्टाचार के आरोप से जुड़े सरकारी नौकर के तबादले तथा निलंबन की सिफारिश करने का अधिकार है। केंद्रीय जांच ब्यूरो को तलाशी और जब्ती करने के लिए प्राकृत करने का अधिकार है और लोकपाल को भ्रष्टाचार के आरोप से जुड़े सरकारी नौकर के तबादले अथवा निलंबन की सिफारिश करने का अधिकार है। संविधान के अनुसार इनमें से कौन सी भारत की राष्ट्रीय भाषा है? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं है। भारत की कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं है।
भारत में भी स्वतंत्रता के पश्चात राष्ट्रभाषा हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्राप्त हुआ तथा 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को संवैधानिक रूप से राजभाषा घोषित किया गया। इसलिए प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। संविधान के भाग सत्रह में अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस, तीन सौ इक्यावन राजभाषा के बारे में वर्णन है। अतः स्पष्ट है कि हिंदी भाषा की राष्ट्रभाषा नहीं बल्कि राजभाषा है। यूनाइटेड किंगडम की संसद के कौन से अधिनियम के बारे में कहा जाता है कि वो भारत में उदार तानाशाही और जिम्मेदार सरकार की उत्पत्ति के अंत को दर्शाता है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम 1919। संसद के भारत सरकार अधिनियम 1919 के बारे में कहा जाता है कि भारत में उदार तानाशाही और जिम्मेदार सरकार की उत्पत्ति के अंत को दर्शाता है। भारत सरकार अधिनियम 1919, जिसे मोंटेग चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है, इस अधिनियम में सर्वप्रथम उत्तरदायी शासन शब्द का स्पष्ट प्रयोग किया गया था। इस अधिनियम के द्वारा केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका स्थापित की गई। इस अधिनियम की मुख्य विशेषता प्रांतों में एक आंशिक उत्तरदायी सरकार की स्थापना करना था। इसके लिए द्वैत शासन पद्धति को लागू किया गया। डैश डैश को भारत राजतंत्र को समाप्त करने वाला राष्ट्रमंडल का पहला देश बन गया। हालाँकि इस निर्णय के बावजूद इसने कॉमनवेल्थ की सदस्यता जारी रखी। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा 26 जनवरी 1950 को। 26 जनवरी 1950 को भारत राजतंत्र को समाप्त करने वाला राष्ट्रमंडल का पहला देश था। इस निर्णय के बावजूद भारत ने कॉमनवेल्थ की सदस्यता जारी रखी। राष्ट्रमंडल उन देशों का संगठन है जो कभी ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन थे। इसकी स्थापना 1926 ईस्वी में की गई थी। इसका मुख्यालय लंदन में है। वर्तमान में राष्ट्रमंडल के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तिरपन। डैश डैश ग्रैनविल ऑस्टिन द्वारा गढ़ा गया एक शब्द है जिसका अर्थ है एक ऐसी व्यवस्था जो मजबूत केंद्रीय सरकार को जन्म देती है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि इससे प्रदेशों की सरकारें जो केंद्रीय नीतियों का कार्यान्वयन करती हैं कमजोर पड़ जाती हैं। उदाहरण स्वरूप भारत। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा सहकारी संवाद। सहकारी संवाद ए हो जाएगा। सहकारी संवाद ग्रैनविल ऑस्टिन द्वारा गढ़ा गया एक शब्द है जिसका अर्थ है एक ऐसी व्यवस्था जो मजबूत केंद्रीय सरकार को जन्म देती है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि प्रदेशों की सरकारें जो केंद्रीय नीतियों का कार्यान्वयन करती हैं कमजोर पड़ जाती हैं। राइट। भारत के संविधान की मूल हस्तलिखित कॉपी कहाँ रखी गई है? कहाँ रखी गई है? भारत की हस्तलिखित कॉपी संसद की लाइब्रेरी में आपको देखने को मिल जाएगी। भारतीय संविधान की दो प्रतियां हाथ से लिखी हुई हैं, एक प्रति अंग्रेजी में और एक हिंदी में। दोनों हस्तलिखित प्रतियों पर असेंबली के करीब 308 सदस्यों ने 24 जनवरी 1950 को हस्ताक्षर किया। भारतीय संविधान की हस्तलिखित दोनों मूल प्रतियों को संसद भवन के पुस्तकालय में हीलियम से भरे कांच से सुरक्षित रखा गया है।
डैश डैश ने पहली बार विधायिका में द्विसदनीय व्यवस्था लागू की थी। राइट ऑप्शन ए हो जाए भारत सरकार अधिनियम 1919 का भारत सरकार अधिनियम, जिसे मोंटेगू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहा जाता है, के प्रमुख प्रावधान। सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली का विस्तार कर सिखों, यूरोपियन ईसाइयों तक कर दिया गया। प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली लागू किया गया, अर्थात प्रांतीय विषयों को आरक्षित तथा हस्तांतरित विषयों में बांटा गया। आरक्षित विषय गवर्नर के पार्षदों एवं हस्तांतरित विषय निर्वाचित सदस्यों के पास था। केंद्र में द्विसदनात्मक व्यवस्था की गई। उच्च सदन जिसे राज्य परिषद कहा गया तथा निम्न सदन जिसे विधानसभा कहा गया। इस अधिनियम के द्वारा प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली अपनाई गई तथा महिलाओं को भी अधिकार दिया गया। डैश डैश को वृषभ चक्र और अश्व युक्त सारनाथ का सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में भारत सरकार द्वारा अंगीकृत हुआ। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को वृषभ चक्र और अश्व युक्त सारनाथ का सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में भारत सरकार द्वारा स्वीकार किया गया। भारत के संविधान का अनुच्छेद छाछठ किससे संबंधित है? इसका जरा कमेंट में ऑप्शन बताइए, आंसर बताइए। यूपी कांस्टेबल 2018 का क्वेश्चन है, बताइए। भारतीय संविधान का अनुच्छेद छाछठ भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन चुनाव से संबंधित है। भारत का उपराष्ट्रपति संसद के उच्च सदन राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता, अतः इसे मतदान का अधिकार नहीं होता, किंतु सभापति के रूप में निर्णायक मत देने का अधिकार उसे प्राप्त है। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? वेंकैया नायडू है? नहीं है। इसमें भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? वेंकैया नायडू वर्तमान में है, जो उनसे पहले थे। अब बताइए कौन है, कौन है? उनका लास्ट में नाम धनखड़ जी है, पहले क्या नाम है वो बताइए। भारतीय संविधान की डैश डैश भारतीय गणराज्य की आधिकारिक भाषाओं की सूची प्रदान करती है। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा आठवीं अनुसूची। यूपी कांस्टेबल 2018 शिफ्ट सेकंड का क्वेश्चन है। आठवीं अनुसूची, इसमें भारत की बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। मूल रूप से आठवीं अनुसूची में चौदह भाषाएं, उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी, उन्नीस सौ बानवे में कोंकणी, मणिपुरी तथा नेपाली व 2003 में मैथिली, संथाली, डोंगरी, बोडो को आठवीं सूची में शामिल किया गया था। ठीक है, आठवीं सूची के बारे में इतना याद करके चलेंगे हम। बारहवीं अनुसूची में क्या है? यह अनुसूची चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ी गई थी। ठीक है, एक छः उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी इसमें शहरी क्षेत्र की स्थानीय संस्थाओं को कार्य करने के लिए अठारह विषय प्रदान किए गए। जी, यह अनुसूची तिहत्तर संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा जोड़ी गई। चौबीस चार तिरानवे से प्रभावी इसमें पंचायती राज संस्थाओं को कार्य करने के लिए उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं। चतुर्थ अनुसूची, इसमें विभिन्न राज्यों तथा संघीय क्षेत्रों के राज्यसभा में प्रतिनिधित्व का विवरण दिया गया है।
भारतीय संविधान में कानून बनाने की निर्धारित प्रक्रिया काफ़ी हद तक डैश डैश के संविधान द्वारा प्रभावित है। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा जापान।
भारतीय संविधान में कानून बनाने की निर्धारित प्रक्रिया काफ़ी हद तक जापान के संविधान द्वारा प्रभावित है। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान के संविधान से ली गई है। आयरलैंड के संविधान से राज्यसभा के बारह सदस्यों का मनोनयन तथा दक्षिण अफ्रीका के संविधान से संविधान संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली संविधान संशोधन संशोधन प्रक्रिया को शामिल किया गया है। आपातकालीन उपबंध जर्मनी के, आपातकाल जर्मनी में ज़्यादा लगता है तो इसीलिए वहीं से आपातकाल जर्मनी के संविधान से लिए गए हैं। अमेरिका के संविधान से मूल अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायिक पुनरीक्षण या पुनर्वलोकन का सिद्धांत, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को पद से हटाया जाना और राष्ट्रपति पर महाभियोग उपराष्ट्रपति के पद को शामिल किया गया है।
अमेरिका के संविधान से क्या क्या लिया गया ये देखिए। अमेरिका के मूल अधिकार लिए गए, न्यायपालिका की स्वतंत्रता ली गई है, न्याय पुनरीक्षण या पुनर्विलोकन का सिद्धांत लिया गया है, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाया जाना और राष्ट्रपति पर महाभियोग तथा उपराष्ट्रपति को पद को शामिल किया गया। ये अमेरिका के संविधान से लिया गया, डायरेक्ट लिया नहीं गया, जो हमने दूसरे संविधान से लिया उस पर संविधान सभा में बहुत ज़्यादा चर्चा हुई है। चर्चा होने के बाद कुछ संशोधन करके हमने उसे जो सही है उसे हमने अपने संशोधन। संविधान की संविधान सभा के संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू जी थे। कैबिनेट मिशन की संस्तुतियों के आधार पर भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली भारत संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 में किया गया। इसने अपना कार्य 9 दिसंबर 1946 से प्रारंभ किया। 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को उद्देश्य प्रस्ताव की स्वीकृति के बाद संविधान सभा ने संविधान निर्माण हेतु अनेक समितियां नियुक्त की। इनमें प्रमुख थी वार्ता समिति, संघ संविधान समिति, प्रांतीय संविधान समिति, संघ शक्ति समिति, प्रारूप समिति, जिसमें संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद वार्ता समिति, सरदार वल्लभ पटेल प्रांतीय समिति, जे बी कृपलानी के संविधान के मूल दस्तावेज को डैश डैश द्वारा हाथ से लिखा गया था। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। भारतीय संविधान हाथ से अंग्रेजी और हिंदी भाषा में लिखा गया था। इसकी वास्तविक प्रति प्रेम बिहारी नारायण रायजादा ने लिखी थी। इसे इटैलिक स्टाइल में खूबसूरती से लिखा गया था और हर पेज को शांति निकेतन के कलाकारों ने खूबसूरती से सजाया। भारत के संविधान में कुल कितने भाग हैं? राइट ऑप्शन डी हो जाएगा बाईस भाग हैं। भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा पारित किया गया तथा इसमें कुल 22 भाग, तीन सौ पचानवे अनुच्छेद तथा आठ अनुसूचियां थी। वर्तमान में अनुसूचियों की संख्या बढ़ा बढ़कर बारह हो गई है।
भारत एक है, क्या है? धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। भारत एक धर्मनिरपेक्ष पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है। पंथ निरपेक्ष का अर्थ है कि सरकार किसी भी धर्म को राजधर्म की मान्यता या संरक्षण प्रदान नहीं करेगी, वह सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार करेगी। भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन 1976 के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य व अखंडता शब्द जोड़े गए। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है, धर्मनिरपेक्षता का क्या अर्थ है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ होता है कि राज्य का अपना कोई धर्म नहीं होता, बल्कि सभी धर्मों के प्रति समान भाव रखता है। धर्मनिरपेक्ष पंथ निरपेक्ष शब्द को बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा भारत की प्रस्तावना में शामिल किया गया। भारत का गणतंत्र, इसका अर्थ है राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, भारत में वंशानुगत शासन नहीं। गणतंत्र गणराज्य अर्थात जहाँ के शासन तंत्र में सैद्धांतिक रूप से देश के सर्वोच्च पद पर आम जनता में से कोई चुना हुआ व्यक्ति पदासीन हो सकता है। इस तरह के शासन तंत्र को गणतंत्र जनता द्वारा निर्वाचित प्रणाली कहा जाता है। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है कि भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। एक व्यवस्थित सामाजिक संरचना का संकेत बिंदु है। राइट ऑप्शन सी हो जाएगा, उद्देश्यों एवं विचारों में समानता। उद्देश्यों एवं विचारों में समानता एक व्यवस्थित सामाजिक संरचना का संकेत बिंदु है। भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को सच्चिदानंद सिन्हा की अध्यक्षता अस्थायी में संपन्न हुआ, जिसमें मुस्लिम लीग ने भाग नहीं लिया। 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष निर्वाचित हुए। जवाहरलाल नेहरू द्वारा 13 दिसंबर 1946 को रखा गया उद्देश्य प्रस्ताव 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित हुआ था। डॉक्टर बी एन राव को संवैधानिक सलाहकार तथा भीमराव अंबेडकर को प्रारूप समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। भारत का राष्ट्रगान जन गण मन की रचना किसने की थी? राइट ऑप्शन ए हो जाए रविन्द्रनाथ टैगोर ने। भारत के राष्ट्रगान जन गण मन की रचना रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी। इस गीत को सर्वप्रथम कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में 27 दिसंबर 1911 को गाया गया था। इसका प्रकाशन 1912 में सर्वप्रथम तत्वबोधिनी पत्रिका में हुआ तथा संविधान सभा ने इस गीत को भारत के राष्ट्रगान नेशनल एंथम के रूप में 24 जनवरी 1950 को अपनाया। पूरे गीत में पाँच पद हैं, लेकिन प्रथम पद को ही राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया। इसकी गायन अवधि किस मामले में आत्मरक्षा का अधिकार उपलब्ध नहीं होगा? राइट ऑप्शन ए हो जाएगा लोक सेवक द्वारा किया गया कार्य।
आत्मरक्षा का अधिकार निम्नलिखित परिस्थितियों में प्राप्त नहीं है। संबंधित उपबंध धारा छियानवे एक सौ छः आईपीसी। यह लोक सेवक या सरकारी कर्मचारी कोई कार्य जिससे मृत्यु या नुकसान की आशंका युक्त रूप से नहीं होती है और वह सद्भावना पूर्वक अपने पद पर काम करता है। कोई व्यक्ति जो लोक सेवक के निर्देश पर कोई कार्य करे या करने की कोशिश करे, उदाहरण कोर्ट के लाठीचार्ज के आदेश, पुलिस की कार्रवाई। यदि कोई कार्य उचित देखभाल व सावधानी से किया जाए तब उसे सद्भावना पूर्वक किया गया माना जाएगा। ऐसे समय में जब सुरक्षा के लिए उचित प्राधिकारियों की सहायता प्राप्त करने के लिए समय हो, स्वयं या संपत्ति की रक्षा के लिए उतने ही बल के प्रयोग का अधिकार है जितना स्वयं की रक्षा के लिए जरूरी हो। किसी विकृत चित्त व्यक्ति, अपरिपक्व समझ के शिशु, पागल व्यक्ति, शराबी के खिलाफ आत्मरक्षा का अधिकार है। किसी आत्म आक्रमण करने वाले को जान से मारा जा सकता है अगर वह हमलावर से मौत, बलात्कार, अप्राकृतिक कार्य, अपहरण आदि की आशंका हो। आत्मरक्षा का अधिकार है। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त सभी अपने शरीर के प्रति अपराध से प्रतिरक्षा, दूसरे के शरीर की प्रतिरक्षा, चोरी, लूट आदि अपराध से प्रतिरक्षा। भारतीय दंड संहिता की धारा छियानवे से एक सौ छः प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार के संबंध में उपबंध करती है तथा धारा सत्तानवे निम्न उपबंध करती है। कोई व्यक्ति स्वयं की रक्षा किसी भी हमले या अंकुश के विरुद्ध कर सकता है, साथ ही दूसरे की शरीर की प्रतिरक्षा भी कर सकता है। व्यक्ति स्वयं की संपत्ति की रक्षा किसी भी चोरी, डकैती, शरारत व आपराधिक अत्याचार के विरुद्ध कर सकता है। भारत का गणतंत्र, इसका अर्थ है राइट ऑप्शन सी हो जाएगा भारत में वंशानुगत। किसी भी गणतंत्र में राज्य प्रमुख हमेशा प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा एक निश्चित समय के लिए चुनकर आता है। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है कि भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, क्योंकि भारत का प्रमुख अर्थात राष्ट्रपति चुनाव के जरिए चुनकर आता है। इसका चुनाव पाँच वर्ष के लिए अप्रत्यक्ष प्रणाली। भारत का संविधान लागू होने के समय इनमें से कितने अनुच्छेद व अनुसूचियां थीं? तीन सौ पचानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां थीं। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब संविधान लागू हुआ उस समय कुल तीन सौ पचानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां थीं। अनुच्छेदों की संख्या तो मूल रूप से भी अभी भी तीन सौ पचानवे ही है, लेकिन अनुसूचियों की संख्या संशोधन के द्वारा बढ़ाकर बारह कर दी गई है, जिनमें सर्वप्रथम नौवीं अनुसूची पहले संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे द्वारा जोड़ी गई, आगे क्रमशः बारह तक इनको बढ़ाया गया। भारतीय संविधान का निर्माण किस भाषा द्वारा किया गया था? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा संविधान सभा के द्वारा किया। भारतीय संविधान का निर्माण कैबिनेट योजना के आधार पर प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली से गठित संविधान सभा द्वारा किया गया था, जिसके स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे तथा इसकी पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई तथा इसमें सदस्यों की संख्या तीन सौ नवासी थी, जिसमें कुल पंद्रह। भारतीय संविधान को किस दिन अंगीकृत या अंगीकृत अधिनियमित और आत्म आत्मप्रत किया गया? राइट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी। जैसा कि भारतीय संविधान द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत अधिनियमित आत्म आत्मप्रत किया गया और उस दिन विक्रमी संवत के अनुसार माघ शीर्ष शुक्ल पक्ष की सप्तमी दो हज़ार। भारत का गणतंत्र के रूप में जन्म कब हुआ? राइट ऑप्शन इसका ए हो जाएगा 26 जनवरी 1950 को हुआ। 26 भारतीय संविधान जैसे वैसे तो 26 नवंबर उन्नीस सौ पचास को ही बनकर तैयार हो गया था, लेकिन इसे पूरी तरीके से लागू 26 जनवरी 1950 को किया गया था। तब जाकर भारत एक गणतंत्र के रूप में प्रादुर्भाव हुआ। 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान की प्रवर्तन तिथि माना जाता है। विधानसभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा हैदराबाद। संविधान निर्माण प्रक्रिया के दौरान एकमात्र रियासत जिसने इसमें भाग नहीं लिया था वह थी हैदराबाद। अन्य सभी रियासतों ने अपने प्रतिनिधि संविधान सभा भेजे थे। हैदराबाद को बाद में ऑपरेशन पोलो के तहत भारत संघ में शामिल किया गया। संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जाति के जनजाति हेतु राष्ट्रीय आयोग का प्रावधान है? राइट ऑप्शन सी हो जाएगा तीन सौ अड़तीस। अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का प्रावधान किया गया है, जिसमें एक अध्यक्ष सहित कुल पाँच सदस्य होंगे, जबकि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग उनचास नवासवें संविधान संशोधन अधिनियम 2003 द्वारा एक नया अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस का द्वारा जोड़ा गया। ये भी पाँच सदस्यीय आयोग होगा, जिसमें अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, तीन अन्य सदस्य होते हैं, जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है।
निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में 1813 के चार्टर एक्ट में भारत में अंग्रेजी नीति में मौलिक परिवर्तन लाया? राइट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा शिक्षा। 1813 के चार्टर एक्ट से भारत में अंग्रेजी नीति से शिक्षा के क्षेत्र में मौलिक परिवर्तन आया, जिसमें भारतीयों के शिक्षा के लिए सरकार का प्रतिवर्ष एक लाख रुपए खर्च करने का निर्देश दिया गया तथा इसके अलावा ईसाई मिशनरियों को भारत में धर्म प्रचार की अनुमति दी गई थी।